दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों ये currentaffairs का वीडियो है, ठीक है। और अभी मैं आज से, मतलब आज से इन द सेंस, अभी जो Daily Current Affairs वाला वीडियो था उसको डेली ना दे करके मैं आपको weekly दूंगा, ठीक है। ये डोज जो है अब weekly होगा, ठीक है। तो जैसे ये पहला weekly वाला पहला वीडियो है, सोलह मार्च से तेईस मार्च के बीच का, जो भी परीक्षा के दृष्टिकोण से जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण खबरें हैं उनको मैं लेकर आया हूं आपके सामने, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और लाइक कीजिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और कमेंट कुछ होगा तो कमेंट भी कर दीजिएगा, जो भी अच्छा बुरा बुरा आपको लगे, या मैं कुछ प्रश्न पूछूं तो उसका भी कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है, टाइम ख़राब नहीं करते हैं, जल्दी से फटाफट शुरू करते हैं। आज तेईस तारीख है, तो तेईस तारीख को आपको आपने पढ़ा होगा, आपको याद भी होगा, ठीक है। तेईस अप्रैल, तेईस मार्च को जो है ये शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। शहीद दिवस इसमें इसलिए मनाया जाता है क्योंकि आज ही के दिन जो है भगत भगत सिंह, ठीक है, और सुखदेव, ठीक, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, ठीक है, इनको फांसी दे दी गई थी, ठीक है। किसमें, किस किस वजह से, तो इनको इनके ऊपर कई सारे आरोप लगाए गए थे। उसमें से जैसे एक लाहौर षड्यंत्र था, ठीक है, लाहौर षड्यंत्र केस। इन्होंने क्या करा था, इन्होंने जो साइमन कमीशन के दौरान जब लाला लाजपत राय और ये सब लोग विरोध कर रहे थे, उस समय विरोध में लाला लाजपत राय को के ऊपर जो है लाठियाँ भांजी गई थी ब्रिटिश सरकार द्वारा, तो उसमें उनकी मृत्यु हो गई थी। तो उसका बदला लेने लेने के लिए इन लोगों ने प्लान किया और जो ब्रिटिश अधिकारी सैंडर्स थे उनकी हत्या कर दी, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, वो जब मारे गए तो उसके बाद भी बहुत सारी घटनाएं, क्रांतिकारी घटनाएं चलती रहीं देश को आज़ादी दिलाने के लिए। तो एक कांड और हुआ था जो सेंट्रल असेंबली में जो बम फेंका था, आपको याद होगा, सेंट्रल असेंबली में बम फेंका गया था। तो उसमें क्या है, ये लोग भागे नहीं थे, इन इन्होंने अपनी गिरफ्तारी दी थी, तो वो उसी वजह से पकड़े गए थे, अदरवाइज़ पकड़े भी ना जाते ये। और गिरफ्तारी दी, फिर उनके ऊपर लाहौर षड्यंत्र केस के तहत मुकदमा चला। तो ये याद रखिएगा, परीक्षा के दृष्टिकोण से ये भी महत्वपूर्ण है, लाहौर षड्यंत्र केस में कौन-कौन शामिल थे, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, इन लोगों के नाम याद रखिएगा, क्योंकि परीक्षा आप एक सिविल सर, ये सिविल सर्वेंट के लिए जो परीक्षार्थी हैं, सिविल सेवक बनने जा रहे हैं जो, उनके लिए ये सब जानकारियाँ ज़रूरी हैं, इसलिए मैंने बता दिया इसको, ठीक है। तो ऐतिहासिक भी महत्व आप समझिए इनका। चलिए शुरू करते हैं। महात्मा गांधी ग्रीन ट्रायंगल ये कहाँ शुरू किया, कहाँ शुरू किया गया है? ये मेडागास्कर में, याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। इस तरीके के जो आ, कोई कार्य किया जाता है विदेशों में तो वो महत्वपूर्ण हो जाता है परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो मेड मेडागास्कर ग्रीन ट्रायंगल ट्रायंगल ये याद रखिएगा, ये मेडागास्कर में खोला गया है। ये आज़ादी के अमृत महोत्सव को चिन्हित करने के लिए खोला गया है। मेडागास्कर की राजधानी क्या है? एटानानारिवो, ठीक, मालागासी येन करके, एरीरी, मालागासी एन एरीरी करके है इसका मुद्रा इसकी, याद रखिएगा इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रोफेसर नारायण प्रधान, इनको वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए इकतीसवां जी डी बिरला पुरस्कार दिया गया है भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में, ठीक है। किसको दिया गया है? प्रोफेसर नारायण प्रधान को। दक्षिण एशिया का पहला शहर जिसने 2050 तक शुद्ध कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है, तो याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दक्षिण भारत का तो पहला ही है, पूरे दक्षिण एशिया में ये पहला शहर है जिसने 2050 तक ऐसा कोई लक्ष्य निर्धारित करने मतलब निर्धारित किया है, तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है, तो इसको याद रखिएगा आप, मुंबई, ठीक है। और भारत ने अपना शून्य कार्बन उत्सर्जन कब तक रखा है बताइएगा आप कमेंट करके। शून्य उत्सर्जन का मतलब ये नहीं होता है कि कार्बन का उत्सर्जन होगा ही नहीं, उसका मतलब ये होता है कि जितना आप कार्बन उत्सर्जन कर रहे हैं उतने उतने के बराबर ही आप कुछ ऐसी एक्टिविटी जो जैसे पेड़ लगा रहे हैं या फिर कुछ और पर्यावरण से संबंधित ऐसा कार्य कर रहे हैं जिससे कार्बन को न्यूट्रल किया जा रहा है, तो इसीलिए वो बोलते हैं कार्बन न्यूट्रल, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको, कंफ्यूज नहीं होइएगा। चलिए, भारत का पहला hydrogen fuel cell EV electric vehicle ये किसने लॉन्च किया अभी? तो ये टोयोटा ने लॉन्च किया है और दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है, ये अपने ये गडकरी जी के द्वारा, ठीक है। तो इसका नाम क्या है वो ध्यान रखिएगा, ये इसका नाम है मिराई, टोयोटा मिराई करके है, याद रखिएगा। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि टोयोटा मिराई क्या है, अगर ऑप्शन में इलेक्ट्रिक वाहन लिखा रहेगा तो आप उस पर टिक मारिए, ठीक है। आगे बढ़िए। चलिए, Asian bank of the year award किसको दिया गया है? तो आईएफआर एशिया अवार्ड 2021 जो है अभी घोषित किया गया था, एक्सिस बैंक को दिया गया है Asian bank of the year award. Ganga से ब्रह्मपुत्र तक जाने वाला सबसे लंबा जहाज कौन सा है? जो नेशनल वाटर हाईवे है, वाटरवे है, उस पर एम वी राम प्रसाद बिस्मिल, इसका नाम जरूर याद रखिएगा, M V M V Ram Prasad Bismil, ठीक, राम प्रसाद बिस्मिल, तो याद रखिएगा ये नाम, ये जहाज़ का नाम है। ये 90 मीटर लंबा और 26 मीटर चौड़ा है। ये माल लेकर के, कंटेनर वगैरह जो भी उस तरीके के लेकर के हल्दिया से, हल्दिया में कौन सा बंदरगाह है ये? श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह। और कहाँ तक गया ये? गुवाहाटी यानी पांडुरंग बंदरगाह तक, ठीक। तो याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है ये, जितने भी प्रश्न हैं सारे महत्वपूर्ण हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। मिस वर्ल्ड 2021 कैरोलिना बिलावस्का, ये पोलैंड की बनी है, ठीक है, याद रखिएगा। मिस वर्ल्ड 2021 कैरोलिना कैरोलिना बिलावास्का पोलैंड की। गोवा घोषणा किससे संबंधित है? तो ये भारतीय निजी शिक्षण संस्थानों द्वारा, उच्च शिक्षण संस्थान जो हैं और जो निजी विश्वविद्यालय हैं उनके द्वारा ये शिक्षा को मतलब बेहतर शिक्षा बनाने के लिए, गुणात्मक शिक्षा देने के लिए ये गोवा घोषणा पर साइन किया गया है लोग इन, इनके द्वारा, ठीक है। तो ये इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि गोवा घोषणा रिलेटेड टू, ठीक है, ऐसे करके पूछ लेगा, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि किससे संबंधित है, ये शिक्षा से संबंधित है, ठीक। एसडीजी लक्ष्य संख्या चार जो है क्वालिटी एजुकेशन, उससे रिलेटेड है ये, ठीक, तो याद रखिएगा इसको।
International day to combat Islamophobia, तो ये अभी यूएन ने हाल ही में पंद्रह मार्च को घोषित किया है, international day to combat Islamophobia. Basically अब ये पाकिस्तान ने ओआईसी में ये प्रस्ताव दिया था और उसी प्रस्ताव को आगे आगे बढ़ाया और यूएन ने भी उसको मंजूरी दे दी है, ठीक है। तो याद रखिएगा पाकिस्तान बड़ा खुश हो रहा है। यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड ये किसको मिला है? तो भारतीय मूल की लेखिका है मंजीत मान, इनका नाम याद रखिएगा क्योंकि जो भारतीय मूल के जो भी व्यक्ति हैं अगर उनको कहीं विदेशों में किसी एजेंसी में अपॉइंटमेंट मिलता है या कोई इस तरीके का पुरस्कार मिलता है तो वो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो जाता है। कई बार ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं, कोई सा भी आप देख लीजिए उठा के, तो इस तरीके के प्रश्न पूछे गए हैं छोटे से छोटे और बड़े से बड़े एग्जाम में, ठीक है। तो याद रखिएगा इनका मंजीत मान, ये क्या मिला है इनको? यूके चिल्ड्रन बुक अवार्ड, और किसके लिए मिला है? द क्रॉसिंग इनकी बुक है। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस 20 मार्च, ये 20 मार्च को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस। इसी दिन वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स भी जारी किया जाता है, तो आगे उसका बताऊंगा मैं, ठीक है। ये अभी इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है शांत रहो, समझदार रहो और दयालु रहो, यानी keep keep calm, stay wise and be kind, ठीक है, याद रखिएगा ये 2013 से मनाया जाता है। भारत की आर्कटिक नीति, ये याद रखिएगा, भारत की आर्कटिक नीति का विमोचन किसके द्वारा किया गया? तो केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इसका शीर्षक याद रखिएगा, India and the Arctic building a partnership for sustainable development. तो ध्यान रखिएगा ये मेंस वगैरह में भी काम आएगा, यूपीपीसीएस मेंस और ये सब जो भी परीक्षाएं हैं तो वहाँ भी लिखने के लिए काम आएगा ये, ठीक है। सूरजकुंड मेला, अंतर्राष्ट्रीय मेला, शिल्प मेला कहाँ पर लगाया जाता है, कहाँ पर होता है ये? तो ये याद रखिएगा फरीदाबाद में है और ये पैंतीसवां अभी चल रहा है, ठीक है। उन्नीस अप्रैल से, उन्नीस मार्च से चार अप्रैल तक चलेगा ये, ठीक। अगर वहाँ आसपास कोई है तो ज़रूर जाइए देखने के लिए, अच्छा मेला लगता है ये। थीम स्टेट कौन सा है इसके साथ? थीम स्टेट होता है, जैसे कहीं कहीं भी मेला वगैरह लगता है इस तरीके का, तो थीम स्टेट रहते हैं, तो थीम स्टेट जम्मू कश्मीर है, ठीक, याद रखिएगा। तीस से अधिक देश भी इसमें भाग ले रहे हैं क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मेला है ना ये। Senior national weight lifting championship 2022 21-22 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो भुवनेश्वर में, याद रखिएगा इसको, ठीक है। ग्वाइटस ने ऐप कॉइन को सूचीबद्ध किया है। ऐप कॉइन क्या है? ये क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है। तो ये पहला प्लेटफॉर्म बन गया है भारत का ग्वाइटस, जिसने कि किसी क्रिप्टो करेंसी को सूचीबद्ध किया है, ठीक है। ग्वाइटस नाम याद रखिएगा। श्रीलंका को एक बिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट सुविधा दी गई है। अभी आपको पता है कि श्रीलंका जो है बहुत ही गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहा है, तो उसको सहायता देने के लिए पहले भी, थोड़े दिन पहले भी किया था, अभी भी किया है, एक बिलियन डॉलर की जो है लाइन ऑफ क्रेडिट सुविधा दी है। भारत क्या करे, भारत अपने पड़ोसियों का बहुत ध्यान रखता है और ये हमेशा से ही रहा है। भारत की जो नीति रही है, पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी बहुत बढ़िया रही है।
और तटस्थ होकर के लोगों की सहायता करता है ये, ठीक है। भारत चाइना की तरह नहीं है। चाइना तो क्या है कि आपको डेप्ट पॉलिसी वो अपनाता है, चेकबुक पॉलिसी रहती है उसकी, लोन दे देगा आपको और उसके बाद फिर आपके धीरे धीरे क्षेत्रों पर कब्जा करने लगेगा। लेकिन इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है वो बहुत आ, मतलब ओपन माइंडेड और बहुत ही हेल्पफुल नेचर उसकी है, ठीक है। अपने देश के हित को ध्यान में रखकर काम करते हैं, लेकिन दूसरे का अन, अनभल नहीं करते हैं, ठीक है। भारत की पहली मेडिकल सिटी, ये याद रखिएगा, जहाँ पे पहला शब्द लग जाए वो महत्वपूर्ण हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से, परीक्षा के दृष्टिकोण से तो एकदम महत्वपूर्ण। तो ये पहली जो मेडिकल सिटी है वो कहाँ खोली जा रही है? इंद्रायणी इंद्रायणी मेडिसिटी, कहाँ पे? पुणे में, याद रखिएगा पुणे में खुलेगी ये। किस देश द्वारा लेज़र हथियार विकसित किया गया है जिससे अंतरिक्ष में उपग्रहों को नष्ट किया जा सकता है? तो नन अदर देन चाइना। इसके अलावा ये सब आलतू फालतू काम वही करता रहता है। कभी आर्टिफिशियल सन बनाएगा, मून बनाएगा, लेज़र बीम बनाएगा, ये तो दुनिया भर के काम करता है। एनी how याद रखिएगा चाइना ने बनाया है। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस चार मार्च को मनाया जाता है। थीम इसका क्या है? थीम जो है इसकी युवा दिमागों का पोषण, सुरक्षा संस्कृति विकसित करना, यानी nature your young minds, develop safety culture. तो ध्यान रखिएगा। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को, 2013 से मनाया जा रहा है ये, वनों को महत्व देने के लिए। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके पेड़ लगाइए आप लोग, ठीक है। थीम इसकी इस बार की क्या है? तो वन और टिकाऊ उत्पादन एवं खपत, forest and sustainable production and consumption, ठीक है। याद रखिएगा, इसको महत्वपूर्ण हो सकता है कि पूछा जाए। भारत में कितने रुपए का निवेश जापान जो है, अभी जापान के प्रधानमंत्री जो फूमियो किशिदा हैं, वो अभी आए थे भारत में और उन्होंने भारत के साथ, भारत में बहुत सारे समझौतों पर साइन किया है, करीब छः समझौतों पर साइन किया है। तो उसमें उन्होंने ये भी है उनका कि 3.2 लाख करोड़ जो है जापान यहाँ भारत में निवेश करेगा, ठीक है, अच्छी बात है। विश्व खुशहाली रिपोर्ट जो अभी मैंने बताया आपको, विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2022, ये वर्ल्ड हैप्पीनेस डे जो 20 मार्च को है उस दिन जारी की जाती है ये प्रत्येक वर्ष। तो उसमें भारत का स्थान एक सौ छत्तीसवां है, 2021 में एक सौ उनतालीसवां था, तो तीन अंकों का सुधार हुआ है इसमें, ठीक। फिनलैंड इसमें लगातार पांचवीं बार पहले स्थान पर है, डेनमार्क सेकंड पे, थर्ड पे आइसलैंड। तो यहाँ पे स्कैंडिनेवियन जो कंट्री हैं उनका बोलबाला रहता है, ठीक है। और अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान है। अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस का पैंतीसवां छत्तीसवां संस्करण कहाँ पे हुआ है? अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस, तो ये नई दिल्ली में हुआ है। Innovation incubation and acceleration centre I I A C किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है? एस बी आई द्वारा, और कहाँ पर? तो तेलंगाना में, ठीक है। एस बी आई जो स्थापना हुई थी वो एक जुलाई 1955 में, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है? मुंबई में, याद रखिएगा।
दिशांक ऐप ये किस किस राज्य सरकार द्वारा जारी किया गया है? तो दिशांक ऐप जो है ये कर्नाटक सरकार द्वारा भूमि रिकॉर्ड्स का डिजिटलीकरण करने के लिए किया गया है ये, ठीक। दिशांक ऐप किसका है ये? और कर्नाटक सरकार का। भारत का पहला virtual smart grid knowledge centre, तो ये ध्यान में रखिएगा, स्मार्ट ग्रिड नॉलेज सेंटर पहला, जहाँ पहला शब्द लग जाए वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, ठीक। Virtual smart grid knowledge centre ये मानेसर में खोला जाएगा, ठीक है। USAID की तकनीकी सहायता से ये खोला जाएगा वहाँ पे। TPL Tamil Nadu petro products limited है, ये BIS प्रमाणन प्राप्त जो है ये पहला, ये दुनिया की भी पहली है और भारत की तो पहली है ही है, ठीक है। ये कंपनी बन गई है, ये पेट्रो प्रोडक्ट्स कंपनी है ये, ठीक है, BIS प्राप्त। कौन सी? TPL, याद रखिएगा। जुनैद कमाल अहमद ये कौन है? ये अंतर्राष्ट्रीय ऋण एजेंसी में अध्यक्ष उपाध्यक्ष बनाए गए हैं। कोई भी भारतीय मूल का या भारतीय अगर किसी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी में अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी में अगर उसको नियुक्ति मिलती है तो ये महत्वपूर्ण हो जाता है परीक्षा के दृष्टिकोण से। ऐसे प्रश्न बार बार पूछे गए हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा इनका। जुनैद कमाल अहमद अंतर्राष्ट्रीय ऋण एजेंसी के ये उपाध्यक्ष बनाए गए हैं। विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। इस बार की जो थीम है वो क्या है? भूजल, अदृश्य को दृश्यमान बनाना, ground water, making the invisible visible. देखिए अगर आप जल नहीं बचा सकते, उसको रिस्टोर नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम आप जो है आप उसको बचा के कुछ तो मदद कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए डोंट वेस्ट द वाटर, ठीक है। चलिए, बहुत कीमती है, उसका कोई कीमत नहीं लगाई जा सकती। पखाल दिवस किस राज्य सरकार द्वारा मनाया गया है? पखाल दिवस, पखाल दिवस किस राज्य सरकार द्वारा मनाया गया? तो पखाल दिवस क्या है? ये बेसिकली एक चावल का ये पानी, पखाल का मतलब होता है शाब्दिक जो बोलते हैं, ये उड़ीसा सरकार ने अभी मनाया, ठीक है। इनका एक पारंपरिक भोजन है, तो उसको बढ़ावा देने के लिए और ये इसको मनाया गया है। 20 मार्च को मनाया गया पखाल दिवस, याद रखिएगा, उड़ीसा द्वारा, ठीक है। ये भगवान जगन्नाथ मंदिर है, वहीं से ये इस महोत्सव की शुरुआत हुई, ठीक। ताज महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो आप ताज महोत्सव से आपको आइडिया लग जाएगा कि ये आगरा में शुरू हुआ है, ठीक है। दस दिवसीय ये बीस मार्च से चलेगा, इकतीस तक या तीस तक चलेगा ये, ठीक है। अब की बार की विषय वस्तु क्या है? आज़ादी के अमृत महोत्सव के संग ताज महोत्सव के रंग, ठीक, तो याद रखिएगा इसको। कोल्ड रिस्पॉन्स 2022 ये क्या है? ये सैन्य अभ्यास है नाटो सदस्य देशों के द्वारा किया जा रहा है, ये नॉर्वे, नॉर्वे में, ठीक है। नाटो, नाटो का ये क्या का मुख्यालय कहाँ पर है नाटो? तो बताइएगा आप, कमेंट कीजिएगा। दो प्रश्न हो गए आज के, ठीक है, कमेंट कीजिएगा। पूरी तरह से पेपरलेस बनाने के लिए राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन जो है NEVA कार्यक्रम को लागू करने वाला पहला राज्य, तो जहाँ पे पहला शब्द या मैं बताते कई बार बता चुका हूँ, तो याद रखिएगा आप, मैं इसको इसीलिए जोर देता हूँ कि आपको याद रहे वो, तो नागालैंड है पहला राज्य, ठीक।
हीरो मोटोकॉर्प ने ईवी जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है उसका नया ब्रांड एक लॉन्च किया है। लॉन्च मतलब उसका अनावरण किया है अभी। तो विडा करके नाम है उसका, विडा। विडा का शाब्दिक अर्थ होता है जीवन, ठीक, याद रखिएगा इसको। 121 चार्जिंग पॉइंट के साथ चार पहिया वाहनों के लिए भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन कहाँ पे खोला गया है? तो गुड़गांव, गुरुग्राम में, ठीक, याद रखिएगा इसको। प्रिट्जर आर्किटेक्ट पुरस्कार, प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार ये महत्वपूर्ण है ये, ठीक है। आर्किटेक्चर का ये ऑस्कर कहा जाता है, ये ये नोबेल पुरस्कार कहा जाता है आर्किटेक्चर के लिए, ठीक है। तो ये फ्रांसिस केरे को दिया गया है। फ्रांसिस केरे पहले अश्वेत अफ्रीकी हैं ये, तो इसलिए और महत्वपूर्ण हो जाता है ये। अभी आपको याद होगा जब डब्ल्यू टी ओ में उसकी जो अध्यक्षा बनी थी पहली अश्वेत अफ्रीकी, तो जितनी भी परीक्षाएँ उस वर्ष हुई हैं पिछले साल 2021 में, लगभग लगभग सभी में ये प्रश्न पूछा गया। तो इस तरीके का जो प्रश्न होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। प्रिट्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2022 ये फ्रांसिस केरे, ठीक है, ये बुर्किना फासो के हैं, ये पहले अश्वेत व्यक्ति हैं, अफ्रीकी भी हैं, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। पाक जल डमरू मध्य को तैर कर पार करने वाली आ, सबसे कम उम्र की जो महिला तैराक हैं वो कौन बनी है अभी? तो ये जिया राय हैं, आजमगढ़ यूपी उत्तर प्रदेश की हैं ये, ठीक है। इन्होंने ठीक है, तो ये महिला तैराक हैं, ये इन्होंने इनके जो इनकी जो उम्र है वो तेरह साल दस माह है और इन्होंने जो पाक जल डमरू मध्य, आप बताइए पाल जल डमरू मध्य किसके बीच में है, कहाँ कहाँ किसके बीच में है ये, कहाँ पड़ता है ये जो पाक स्टेट है वो कहाँ पे पड़ता है, आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक, कमेंट जरूर करिएगा आप। तेरह घंटे दस मिनट में इन्होंने उसको पार किया है, उनतीस किलोमीटर है लगभग उसकी लंबाई, कितनी, उनतीस किलोमीटर, ठीक, तो याद रखिएगा उसको तेरह घंटे दस मिनट के अंदर में पार किया। और पहले ये रिकॉर्ड बुला चौधरी के नाम था, उन्होंने दस घंटे दस घंटे बावन, तेरह घंटे बावन मिनट, माफ़ कीजिएगा यहाँ मैंने दस घंटे लिख दिया, ये तेरह घंटे बावन मिनट, ठीक। तो इन इनसे कम रिकॉर्ड इनके नाम पे रहा अभी तेरह तेरह घंटे दस मिनट में, ठीक है। जी आर आई आजमगढ़ की हैं, इसलिए यूपी करंट के लिहाज से भी महत्वपूर्ण हो जाता है, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक। मालदीव सरकार ने इस स्पोर्ट्स आइकॉन का पुरस्कार दिया है किसको, सुरेश रैना को दिया है। किस भारतीय अर्थशास्त्री को यूएन के सलाहकार बोर्ड में शामिल किया गया है? तो अभी जब मैंने बताया आपको कि कोई भी अंतर्राष्ट्रीय जो भी एजेंसियां होती हैं उसमें अगर किसी भारतीय की या किसी भारतीय मूल की व्यक्ति की अगर नियुक्ति होती है तो वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो ये जयती घोष हैं, उनका नाम याद रखिएगा, ये अर्थशास्त्री हैं, इनकी नियुक्ति वहाँ पर हुई है, ठीक है, यूएन के सलाहकारी बोर्ड में। तुर्कमेनिस्तान के राष्ट्रपति चुने गए हैं कौन? ये सरदार बाडी मुखामेदेव दो, ठीक है, नाम अजीब सा है बट याद रखिएगा आप, ठीक है। तो तुर्कमेनिस्तान के इस राजधानी क्या है? अश्गाबात, और मुद्रा क्या है? तुर्कमानी मनत, ठीक। आईएसएल जो है ये फुटबॉल की जो चैंपियनशिप होती है ना, इंडियन सुपर लीग, तो उसमें क्या है, हैदराबाद एफसी ने पहली बार ट्रॉफी जीती है, इसलिए थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। केरला ब्लास्टर ब्लास्टर्स को हराया है, ठीक है।
तो ध्यान रखिएगा ये, है। ब्लू अम्ब्रेला ये किसकी बुक है ये? तो ये उपन्यास है बेसिकली, ठीक है, और ये रस्किन बॉन्ड का है। तो रस्किन बॉन्ड से बहुत लगाव है यूपी पीसीएस, यूपीएससी, ये यूपीपीएससी, पीएससी को, तो ध्यान रखिएगा, कई बार पूछा जाता है, इनकी बुक्स बहुत पूछी जाती हैं रस्किन बॉन्ड, क्योंकि हैं ये अंग्रेज, लेकिन इनकी जो पैदाइश है वो इंडिया में ही हुई थी, फिर चले गए थे ये अपना ब्रिटेन में, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये हो गया आज का, ये weekly जो था ये सोलह से सोलह मार्च से तेईस मार्च का, ठीक है। तो तेईस मार्च तक का ये करंट है। अगला जो आएगा वो तीस मार्च के आसपास आएगा, ठीक है, एक, एक वीक के बाद। तो weekly ही देंगे क्योंकि टाइम मुझे भी थोड़ा सा प्रिपरेशन करने के लिए टाइम मिल जाता है, ठीक है। बाकी ये सब चीज़ें मैं आपको कवर करवाता रहूँगा। तो आप इसको देखिएगा, कमेंट कीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो भी आएगा नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। और तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। गर्मी बढ़ रही है तो ध्यान रखिए, धूप वूप में ज़्यादा इधर उधर घूमिए नहीं, और जितना लिक्विड पानी हो सके उतना पीते रहिए पानी वानी, ठीक है। जय हिंद।